गुड मॉर्निंग ट्रेडर्स, ओवरऑलिटी को आज के दिन हम ट्रेड कर रहे हैं। इसके अंदर हमारी एक बाइंग पोजीशन एक्टिव है। ये जो दोनों लेवल्स आप देख रहे हो, सेम लेवल्स हमारा 847.50 पर एंट्री है, 843.45 यहाँ पर हमारा स्टॉप लॉस लगा हुआ है। आज का स्टॉप लॉस हमारा बड़ा स्टॉप लॉस है। मूव्स तो काफ़ी बड़े हो रहे हैं। ये आवली टाइम फ्रेम है, आवली टाइम फ्रेम के ऊपर कुछ एक चीज़ें हम आपको बताएंगे ना, उसको अपनी ट्रेड में शामिल करो, ऐड करो। ट्रेडिंग ठीक है, अंधाधुंध अगर ट्रेडिंग चल रही है तो उसको थोड़ा सा रोको, रोक करके कुछ दिन प्रैक्टिस करो। अभी जो चीज़ हम बताएंगे ना उसके थ्रू आप अभ्यास करो, प्रैक्टिस करो, बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें सुधर जाएंगी, काम आसान हो जाएगा आपके लिए। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बिकॉज बहुत मेहनत से और काफ़ी सारा टाइम देकर के वीडियो वगैरह हम बनाते हैं। हालांकि वीडियो 10 या 15 मिनट का ही होता है, बट पूरा पूरा दिन लग जाता है वीडियो बनाने में, क्रिएट करने में, फिर इसको आपको एडिट करना, फिर शेयर करना, काफ़ी सारी मेहनत लगती है। तो जो जो भी पॉइंट्स हम बताते हैं, लाइव मार्केट का एक्सपीरियंस होता है जो आप लोगों के साथ हम शेयर करते हैं। तो इसकी वैल्यू को थोड़ा सा समझिए और जो जो भी चीज़ें हम बताते हैं ना उसको अपने ट्रेड में शामिल करने की कोशिश करो, आपका ट्रेड उससे कहीं ना कहीं सुधरेगा ही। सिस्टम चेंज करना दूसरी चीज़ होती है। हम आपसे ये नहीं कह रहे कि आप अपना सिस्टम पूरा सा चेंज कर दो, नहीं, सिस्टम अपने पास वही रखो, हाँ उसको थोड़ा थोड़ा इंप्रूव करने की कोशिश करो, डे बाई डे उसे और मजबूत बनाने की कोशिश करो। अभी जो पॉइंट्स हम बताएंगे ना उसको भी नोट डाउन करके, क्योंकि इस चीज़ को हमने पिछले कई कई साल हो गए हैं ट्रेड करते हुए, इस, इस चीज़ को हमने एनालाइज किया है। इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट लोअर टाइम फ्रेम पर चलते हैं पहले तो 5 मिनट, हम्म, 5000 के अराउंड 6000 चल रहा है प्रॉफिट। और ऑर्डर बुक में, ऑर्डर बुक में क्वान्टिटीज़ कितनी, 810 क्वान्टिटीज़ हैं। ये देखिए, ये एंजल में हमें ऑर्डर मारना था, ये तो कैंसिल हो गया, ऑर्डर ही रिजेक्ट हो गया पूरी तरह से। 520 क्वान्टिटी मारी, हमने सोचा चलो ठीक है क्वान्टिटी थोड़ा कम कर देते हैं, 500 क्वान्टिटी मारी, वो भी रिजेक्ट हो गया, <laughs> ऑर्डर रिजेक्ट हो गए दोनों। उसके बाद में फिर ओवरऑल्टी अच्छा था स्टॉक, शिव जी ने रिकमेंड किया तो ओवरऑल्टी को, बिकॉज ओवरऑल्टी को वो भी आज के दिन ट्रेड कर रहे हैं, तो हमने इसको एनालाइज किया अपने हिसाब से और तब हमने इसके अंदर अपनी एंट्री ली और स्टॉप लॉस थोड़ा सा बढ़ाया है, लेकिन ठीक है, कॉन्फिडेंस था, इस वजह से हमने इस, इतना बड़ा स्टॉप लॉस भी इसके अंदर कंसिडर कर लिया। तो अभी सिर्फ एक ऑर्डर अपना एग्जीक्यूट है, देखिए 4 ऑर्डर लगे हो ना, एक पेंडिंग पड़ा हुआ है, ये स्टॉप लॉस का ऑर्डर है। एंट्री हमने ली ओवरऑल्टी के अंदर, ये अपना रनिंग है और ये दोनों के दोनों ऑर्डर पे रिजेक्टेड हैं। तो अब एक लास्ट ऑर्डर हम इसके अंदर और मारेंगे अपनी प्रॉफिट बुकिंग का, या फिर हो सकता है मेरा स्टॉप लॉस जाए, अगर ये नीचे की तरफ गिर जाता है तो स्टॉप लॉस जाएगा, तो वो भी ठीक है, वो भी हम शेयर करेंगे। अब चलते हैं वापस से चार्ट के ऊपर, पोजीशन बुक 6100 के अराउंड का प्रॉफिट चल रहा है। निफ्टी बैंक थोड़ा थोड़ा सा डाउन मूव दिखा रहा है, इसकी न्यूज़ आ रही है कि बैंकरप्ट हो रहे हैं, सब कुछ हो रहा है। हालांकि मार्केट के ऊपर इसका हो सकता है असर पड़े, हम इतना इसके ऊपर डीप में जाते ही नहीं है। हाँ पड़ेगा असर पड़ेगा, बुरी से बुरी कंडीशन में भी मालूम है ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, हमारा स्टॉप लॉस चला जाएगा। तो उस पर बहुत ज़्यादा आपको पैनिक नहीं होना है कि अब ट्रेड करें ना करें, कुछ भी हो सकता है, मार्केट ऊपर भी जा सकती है, मार्केट नीचे भी जा सकती है, हमारा तो फलाना हो गया, ये ओवर एनालिसिस नहीं करनी है। अपनी सिंपल सी एनालिसिस करो, क्या लगता है जा रही है मार्केट नीचे, हमें क्या मतलब उससे, हमारे अकॉर्डिंग ओवरऑलिटी अपने सपोर्ट पर है, हम इसको बाई करेंगे। अपना इस ब्लैक वाली कैंडल के नीचे हमने स्टॉप लॉस लगा दिया, अब जो होना है हो जाए, <laughs> हमें मतलब नहीं है उससे। तो सिंपल सी चीज़ है, यहाँ पर अपना स्टॉप लॉस लगा हुआ है। अब देखिए वापस बढ़ते हैं। अच्छा यहाँ पर क्या कहाँ चल रहे थे, हाँ ठीक है, फाइव थाउजेंड करोड़ का प्रॉफिट चल रहा है। अब यहाँ पर आवरली टाइम फ्रेम के ऊपर कुछ एक चीज़ें देखिए। <clears throat> सबसे पहला, सबसे पहली चीज़ जो हम क्लास में भी अक्सर डिस्कस करते हैं, आंख बंद करके एक प्राइस स्ट्रक्चर अपने मन में इमेजिन करो। आपको किस तरह का प्राइस स्ट्रक्चर ट्रेड कर, आपके साइड में ही बैठा हो सकता है आपका भाई, आपके साइड में ही बैठा हो सकता है आपका दोस्त, लेकिन कभी भी दो लोगों के प्राइस एक्शन सिस्टम सेम नहीं हो सकते, हंड्रेड एंड वन परसेंट गारंटी। अगर हम अपने भाई को सिखा रहे हैं या हम अपने किसी दोस्त को भी सिखा रहे हैं ना, हमारा और उसका सिस्टम सेम नहीं हो सकता। हाँ स्ट्रेटजी बहुत हद तक ठीक है, हम मान सकते हैं कि सेम हो जाएगी, लेकिन जो देखने का नज़रिया होता है ना, जो पॉइंट ऑफ व्यू होता है, वो चेंज होता है। तो इसीलिए ये ये बात हम क्यों बोल रहे हैं ना, आंख बंद करके आपको क्या लगता है कि आपका प्राइस स्ट्रक्चर या आपका सिस्टम कौन सा है जिसमें आप कंफर्टेबल हो ट्रेड करने में। टेक्निकल एनालिसिस तो उस चीज़ को और मजबूत बना देती है। आवरली टाइम फ्रेम पर हम इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि ईजी होता है। अब ये आपका एक सपोर्ट पॉइंट है, सिर्फ इमेजिन करो कि एक ऐसी लाइन है जहां पर प्राइस आपका सपोर्ट ले रहा है। हमें क्या चाहिए कि या तो ये सपोर्ट, दो ही चीज़ हो सकती है ना, हमें ये मालूम है कि एक दो तीन चार पाँच छः इतने सारे सपोर्ट पॉइंट्स हैं, कोई भी मूवमेंट्स आएगी तो वो इसी जगह से आएगी। अब ये जो चीज़ हम बोल रहे हैं ना कि कोई भी मूवमेंट्स अगर आएगी तो इसी मूवमेंट्स इसी जगह से इन्हीं पॉइंट से आएगी, यही चीज़ तो समझना होगा। जब हमें मालूम है कि इस वाले पॉइंट से ही आपको टारगेट सॉरी मूवमेंट्स मिलेंगे, इन वाले पॉइंट से ही आपको एक्टिविटीज़ होते हुए दिखाई पड़ेंगी, तो फिर हम इस जगह पर ट्रेड क्यों ही मारेंगे, क्यों करेंगे? वो तो इन बिटवीन एरिया में नहीं करेंगे, तो प्राइस का तो हम वेट करेंगे। कितना सिंपल है देखिए, उसको कॉम्प्लिकेट हम खुद ही बना देते हैं। मार्केट चल रही है, मार दो ट्रेड। अभी ओवरऑलिटी में देखना आप, हमने कहीं पर भी ट्रेड नहीं मारा, अपनी जगह पर मारा है ट्रेड। जब वो मेरे लेवल पर आया ना, हमने तब ट्रेड मारा है, कंफर्मेशन लेने के बाद ट्रेड किया। इसका लाइव एग्जांपल हम आपको दिखा रहे हैं। ये सारी चीज़ें लाइव मार्केट में चल रही हैं। अब जैसे ही प्राइस यहाँ पर आया, देख रहे हैं ना कि इस जगह से अगर मूवमेंट्स हो सकते तो कहाँ मूवमेंट्स इन द सेंस किया तो प्राइस ऊपर जाएगा या तो हमारा नीचे गिरेगा। इस जगह पर अपना ट्रेंड आइडेंटिफाई करो। प्राइस अगर इस लेवल के ऊपर में जाकर के आपके रेजिस्टेंस को ब्रेक कर रहा है तो आप बाई करो, और प्राइस अगर इस वाले लेवल के नीचे सपोर्ट्स को ब्रेक कर रहा है तो आप शॉर्ट मार दो, हो गया, ट्रेडिंग हो गई। यहाँ पर अपना स्टॉप लॉस लगा दो। वर्स्ट कंडीशन में आपको स्टॉप लॉस चला जाएगा ना, सबसे बुरा यही हो सकता है। बट एक बार एंट्री लेने के बाद में या तो टारगेट या स्टॉप लॉस, ट्रेडिंग खत्म। लेकिन ये जो दो चार लाइनें हम बोल रहे हैं ना कि स्टॉप लॉस लगा देने के बाद में या तो स्टॉप लॉस या टारगेट या अपनी इस जगह पर प्राइस आएगा तभी आप ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे, इन दो लाइनों को मास्टर करने में ज़िंदगियां निकल जाती हैं लोगों की, फिर भी हो सकता है लास्ट तक वो मास्टर ना कर। और ये सिर्फ आपकी कमज़ोरी की वजह से होता है, जो अभी तक हमने रियलाइज़ किया है। ये कमज़ोरी की, एक बार ठान लिया तो ठान लिया, फिर वो हो जाता है। लेकिन नहीं, अरे प्राइस यहाँ पर आ गया, मेरा तो ऑर्डर ही निकल जाएगा, अब हम क्या करें, चलो ठीक है मार देते हैं, मार दीजिए आप, हो सकता है गलती से आपको प्रॉफिट हो जाए, लेकिन लॉन्ग टर्म में आप रहोगे लॉस में ही, ये तो तय बात है। फिलहाल ये सारी बातें दूसरी तरफ फिर कभी हम लोग करेंगे। तो जैसे ही प्राइस आपका इस वाले लेवल पर आएगा ना, यहाँ पर टाइम फ्रेम जो यूज़ करना आवरली थोड़ा सा ईजी होगा आपके लिए। डेली टाइम फ्रेम तो हम लोग यूज़ करते हैं, हम ऐसा नहीं कर रहे, कह रहे कि डेली टाइम फ्रेम को आप डिनाई कर दोगे, हटा दोगे। आवरली को देखो थोड़ा सा ईजी हो जाएगा आपके लिए। तो प्राइस में जैसे ही आप ये सपोर्ट पॉइंट्स देखो आप ट्रेड मारो, लेकिन करोगे आप इस, अभी इसको और भी डिस्क्राइब करेंगे थोड़ा सा आगे चल करके। सो यहाँ पर देखिए प्राइस के ये कुछ सपोर्ट पॉइंट्स हैं। हमने क्या किया, सिंपली एक स्विंग मार्क कर लिया, हटा दिया, चलिए सब, सब कुछ हमने रिमूव कर दिया। एक हमने स्विंग मार्क कर लिया, एक ये वाला पॉइंट और एक ये। अब यहाँ पर वॉल्यूम्स को ऑन कर लो और वॉल्यूम्स का थोड़ा सा सपोर्ट ले लो। प्राइस हमारा गिर रहा है ना, ये हमने सपोर्ट एरिया तो मार्क कर लिया। चलिए अब ये जो सपोर्ट हमने मार्क किया, यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, वॉल्यूम आई है ना, अच्छी खासी वॉल्यूम आई है। प्राइस फिर से हमारा अप साइड की तरफ जा रहा है, बट यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, वापस से वॉल्यूम्स बढ़ गई। ये तो वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट और प्राइस के अंदर तो कुछ हो ही नहीं रहा है, तो ये तो डाइवर्जन ही लग रहा है आपको। यहाँ पर इतनी वॉल्यूम आई है और प्राइस का कितना बड़ा मूवमेंट हुआ है, और यहाँ पर वॉल्यूम्स पिछली वॉल्यूम से ज़्यादा वॉल्यूम यहाँ पर है, बट प्राइस का तो मूवमेंट है ही नहीं, तो डाइवर्जन हो गया एक तरह से, कुछ तो गड़बड़ चल रहा है। हमने सिंपली इस वाली कैंडल को मार्क कर लिया। अब अगर, अगर प्राइस वीक है तो उसे क्या करना होगा, हमारी इस ब्लैक वाली कैंडल को ये ब्रेक कर देनी चला जाए। ये तो आप एक स्टेप आगे बढ़ोगे, जब ठीक ठाक एनालिसिस जब आप करोगे तो वो इस तरह का होगा। और वैसे आपको एक बेसिक नॉर्मल एनालिसिस करनी ना, एक ये सपोर्ट पॉइंट है, प्राइस ने इसी जगह से मूवमेंट्स दिखाए हम लोगों को, है ना, एक बार दो बार, और ये, ये पॉइंट्स हैं। अब इसको और हम पीछे की तरफ देखना चाहें तो देखिए इस वाली जगह से देखिए मार्केट क्या कर रही है, समझने की कोशिश कीजिएगा कि प्राइस जब हमारा इस वाले लेवल के नीचे है तो मूवमेंट्स साइडवेज है, और जैसे ही प्राइस इस वाले लेवल के ऊपर गया तो देखिए यहाँ से किस तरह से इसने सपोर्ट लिए हुए हैं। और हमने क्या किया, सिर्फ आवरली टाइम फ्रेम पर अपना एक सपोर्ट मार्क किया है। प्राइस के अंदर मूवमेंट्स एक बार जब ये ऊपर की तरफ आ गए तो फिर, फिर नीचे नहीं किया, और यहाँ से उसको सपोर्ट्स मिलने लग गए। तो कहीं ना कहीं ये लेवल तो अपना स्ट्रांग है ही। यहाँ पर भी देखिए मार्केट क्या करी, इस जगह पर आकर के ये रुक रही है, है ना। और इसके पहले देखिए क्या हो रहा है, इस जगह पर भी मार्केट आपका सपोर्ट ले रही है। अभी जो हमने चीज़ कही ना कि आंख बंद करके बस इमेजिन करो कि आपको किस तरह के मूवमेंट्स, किस तरह का प्राइस एक्शन ट्रेड करना सूटेबल लगता है, अच्छा लगता है, आपके लिए ईजी होता है। आपका सिर्फ एक काम होगा नेक्स्ट डे के लिए उस तरह के प्राइस एक्शंस को फाइंड करना, ट्रेंड आइडेंटिफाई करना और ट्रेड मार देना। बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेट मत करना, ठीक है। इतनी सी चीज़ें याद रख लो, इतना काम आएगी ना आपको, इतना काम आएगी जिसका कोई जवाब नहीं। आपका काम आसान हो जाएगा, ठीक है। बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर लॉस करो, लगातार लॉस करो तो फिर क्यों, क्यों? अब कल जैसे हमारे पास कॉल आया था, आ, कल भी हमने उनका जिक्र किया था शायद, आ, आमिर जो क्रिप्टो में काम कर रहे हैं, तो आमिर का क्या, हमने जिस तरह से बोला उस तरह से काम नहीं हो रहा है। कल आपके सामने हमने कहा था कि एक स्टॉक था ना, एम के एम के में एम के के अंदर हम लोगों ने उसी वक्त एनालिसिस की थी कि इसके अंदर देखना है जिस लेवल पर ये है, अगर ये जिस पॉइंट पर है इसके नीचे गया तो मूवमेंट्स आपको यहाँ तक मिल जाएंगे। ये कहाँ तक गया है, इतना गिर जाएगा थोड़ी ना मालूम है, लेकिन जो एनालिसिस अपनी थी उसके उसके अकॉर्डिंग प्राइस यहाँ तक आया। और जब हम लोग कल एनालिसिस कर रहे हैं तभी प्राइस कहीं ना कहीं इस इस वाले पॉइंट पर था। सिस्टम अपनी जगह परफेक्ट काम कर रहा है, आप उसका यूज़ कैसे कर पा रहे हो, यही तो लास्ट में तो यही हम लोगों को देखना पड़ेगा ना कि हम लोग उसका यूज़ कैसे। तो अगर लगातार आप लॉस करो, बड़ा बड़ा लॉस करो, तो रुक जाओ, सांस लो, बैठो, आराम से सोचो क्या गलती हो रही है, कहाँ गलती हो रही है, उसको सुधारने की कोशिश करो, तब आगे बढ़ो। चलिए फिलहाल यहाँ पर हम लोगों का मार्किंग्स तो ऊपर नीचे हो गए। बाकी ये चीज़ I hope कि समझ में आई होगी कि हमने ट्रेड्स एग्जीक्यूट कैसे किए हैं। एक आवरली टाइम फ्रेम पर अपना एक सपोर्ट एरिया मार्क कर लिया। आवरली हमने क्यों बताया, इसमें फिर से कंफ्यूज मत हो जाना कि डेली भी बता रहे हूँ, आवरली भी बता रहा हूँ, तरह तरह की चीज़ें। नहीं, आवरली करो। अगर डेली आपको लग रहा है ना थोड़ा सा टफ है, आवरली पे कर लो ना काम, पहले सपोर्ट्स मार्क कर लो या रेजिस्टेंस एरिया मार्क कर लो। जैसे ही प्राइस आपका एक सपोर्ट पर आएगा, यहाँ पर देखो कि क्या हो सकता है, प्रोबेबिलिटीज़ क्या हैं, ट्रेड मार दो, है ना। अब चलते हैं हम लोग लोअर टाइम फ्रेम पर। हमें मालूम है ना कि जो दो लाइन्स हमने ड्रॉ की ये सपोर्ट्स हैं। अब यहाँ से जब प्राइस हमारा अप साइड की तरफ जा रहा है तो देखिए कल की सिर्फ हम एक कैंडल मार्क करेंगे, आपकी ये वाली, ये है ना। प्राइस ने क्या किया है, कल क्लोजिंग से पहले यहाँ पर रेजिस्टेंस फॉर्म कर दिए थे, इस वाली जगह पर ये रेजिस्टेंस बन गए थे। प्राइस यहीं से आज नीचे की तरफ गिर गया और यहाँ से इसने सपोर्ट्स ले लिए। वॉल्यूम्स के साथ में प्राइस ने 915 का जो मॉर्निंग के जो स्विंग्स थे, 915 ने मॉर्निंग के जो स्विंग्स थे उनको ब्रेक किया और वहाँ से फिर ये अप साइड की तरफ चला गया। हमने क्या किया कि कल के जो रेजिस्टेंस थे, देखिए दोनों चीज़ें कि डेली टाइम फ्रेम पर तो हम सपोर्ट्स देख ही रहे हैं, इसके नीचे तो हम ट्रेड नहीं मारेंगे, इसके ऊपर ही ट्रेड करना होगा। और जो कल के रेजिस्टेंस थे उसके ऊपर जैसे ही मार्केट निकली है यहाँ से हमने ट्रेड मार दिया। और स्टॉप लॉस क्या रहेगा, जो आज की अपनी कैंडल है वो हमारा स्टॉप लॉस बन जाएगा। ये ब्लैक वाली कैंडल के नीचे हमने अपना स्टॉप लॉस रख दिया, ठीक है ना। तो अभी अभी क्या चल रहा है, सेवन थाउजेंड फोर हंड्रेड। यहाँ से ऑर्डर बुक में चल के कुछ क्वान्टिटीज़ ये ले लेते हैं हम लोग। स्टॉप लॉस क्या था, eight forty three point forty five, copy eight forty three point forty five, सही तो है, हाँ eight forty three point forty five. और एंट्री भी इस ब्लैक वाली कैंडल के पास में ही थी शायद, यहाँ पर कॉपी कर लेते हैं एट फोर्टी सेवन पॉइंट, हाँ eight forty seven point five zero. ये अपना पूरा सेटअप है आज का। इस वाले प्राइस का eight six two point four five या फाइव जीरो, चलिए इतना ही रखते हैं, eight six two point four five इस वाले एरिया तक का वेट करेंगे। जैसे प्राइस वहाँ तक जाएगा हम लोग अपने प्रॉफिट्स को बुक बुक करके बाहर निकल जाएंगे। Okay, so thanks and five thousand के अराउंड हम लोग प्रॉफिट में बने हुए हैं। कोई बड़ा सा मूवमेंट होता है या फिर हम इसके अंदर कोई एक्शन लेते हैं तो फिर आपको इन्फॉर्म करते हैं। एग्जैक्ट टारगेट अगर हम लोग देख रहे हैं ना eight sixty two point forty five, तो वहाँ से कुछ कुछ पैसे ही दूर रह गए हम। यहाँ से लेकर के ये एटी फाइव पैसे, एक रुपये मान करके चले कि एक रुपये दूर रह गए। प्राइस बिल्कुल उस जगह से जा जाने के बाद में सीधे नीचे गिर गया। अभी अगर हम आज का अगर एग्जैक्ट हाई मार्क कर लें तो कोई ऐसा रेजिस्टेंस पॉइंट हमें दिख नहीं रहा है, क्योंकि एरिया जो मेन पॉइंट है वो तो वही था जो मॉर्निंग में हमने ड्रॉ किया है, या इवन आप ये मान करके चलिए कि जो ग्रीन वाली लाइन है यही अपना एक रेजिस्टेंस पॉइंट था। बट प्राइस में यहाँ तक जाने के बाद में यहाँ से फिर ये सीधे नीचे गए। प्रॉफिट्स में भी अभी टेन थाउजेंड के अराउंड हम लोग पहुँच चुके थे, बट इस वक्त का क्या है सिक्स थाउजेंड एट के चल रहा है, एक रुपये से हम लोग रह गए। कोई बात नहीं, अभी अभी टाइम है अपने पास। जो तीन बजे की कैंडल बन रही, तीन बजकर दस पंद्रह मिनट, दस मिनट तक और वेट करेंगे, अभी निकलेंगे नहीं बाहर। तब तक एक चीज़ देख लीजिए कि जो मूवमेंट्स हैं जिस वन आवर की हम बात कर रहे थे, अभी इसमें एक और जैसे इन्फी हो गया ना, इन्फी में आप ये मान करके चलिए, लास्ट वीडियो हमने आपको एक चीज़ बता दी जो थर्टी डे वाला हमने चैलेंज आपको दिया था कि इसमें हम लोग क्या करते हैं, मदर कैंडल की फॉर्मेशंस को फाइंड फाइंड करते हैं। एक ये कैंडल बनती है बड़ी सी कैंडल, इसके बाद में अपनी सेकंड वाली कैंडल, इसकी वॉल्यूम ज़्यादा होती है और ये मदर कैंडल्स होती हैं। अब लोअर टाइम फ्रेम पर हम लोग आ जाएंगे, फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पर देखिए हमने क्या कहा था कि आप सिर्फ शॉर्ट सेलिंग ही करोगे, यहाँ से बाइंग नहीं होगा, बाइंग होगा ही नहीं। और शॉर्ट सेलिंग करने की जगह कौन सी रहेगी, ये वाली, यहीं से हम लोग शॉर्ट सेलिंग करेंगे, बाइंग नहीं करेंगे। तो जैसे प्राइस वन फोर डबल वन पर आया, इस जगह से आप अपनी एंट्रीज के कंफर्मेशन लो। कितने अच्छे कंफर्मेशन मिले यहाँ पर हमें शॉर्ट सेलिंग के। आप स्टॉप लॉस लगाओ, देखिए मार्केट पूरे दिन ऊपर नहीं गई, एक अच्छा ट्रेड यहाँ पर हम लोगों को मिला इन्फी के अंदर। हमारा तो ओवरऑल्टी था, हमने ओवरऑल्टी को ट्रेड किया, अच्छा खासा उसके अंदर प्रॉफिट भी है, कुछ ऐसा नहीं है, बस आए एक पैसे से हम लोग टारगेट बुक करते करते रह गए। अभी बुक नहीं करेंगे, पाँच दस मिनट हम और वेट करेंगे, और होगा लॉस, प्रॉफिट हमारा कम होगा, हो जाने दीजिए, या तो एकदम लास्ट में निकलेंगे, नहीं तो फिर थोड़ा सा वेट करेंगे, जाने दीजिए सिक्स थाउजेंड अराउंड से, कोई बात नहीं, जाने दीजिए उसको। दूसरी चीज़, अभी यही इन्फी, सेम इन्फी कोई आप आवरली टाइम फ्रेम पर देखो, देखिए आवरली टाइम फ्रेम पर भी यहाँ पर आपको सपोर्ट ही देखने को मिलेगा। जिन सपोर्ट्स की हम बात कर रहे थे ना अभी, एग्जैक्ट ये वाले पॉइंट्स, इनको और आप पीछे कर दो, और अगर हम लोग पीछे करेंगे ना तो सेम लेवल पर आपको सपोर्ट्स मिलेंगे। हालांकि इतने पुराने सपोर्ट्स हम मानते नहीं हैं, यहाँ पर आप देखोगे ना तो है ये सपोर्टिव एरियाज हैं। अब इसके अंदर अगर हम लोग आकर के लोअर टाइम फ्रेम पर एनालिसिस करने स्टार्ट करेंगे तो एग्जैक्ट आपको रेजिस्टेंस पॉइंट्स देखने को मिलेंगे कि प्राइस जब तक आवरली टाइम फ्रेम है ये, जब तक प्राइस इसके नीचे है ना, एक रेजिस्टेंस की तरह वर्क करेगा। ये देखिए बार बार इसी एरिया से नीचे की तरफ गिर रहा है, और जब मूवमेंट अप साइड की तरफ हुई तो यहाँ से फिर प्राइस आपका अप साइड की तरफ। तो ये रेजिस्टेंस पॉइंट आवरली टाइम फ्रेम है जो हम आपसे बोल, ट्रेंड लाइन हम बोलते नहीं इसलिए क्योंकि हमें उसके ऊपर इतना बिलीव नहीं, हम इतना उसको नहीं लेकर के चलते हैं। बट अगर ट्रेंड लाइन के थ्रू भी आपको देखना है तो यहाँ पर आप एक काम कर सकते हो कि कोई भी एक ट्रेंड लाइन अब बन जाने के बाद देखिए, कोई भी चार्ट जब हम समझा रहे हैं ना, बन जाने के बाद फिर उसमें बिलीव नहीं होता है, तो चार्ट चल ही चुका है, तो जो हो गया फिर मैं उसको बस एक्सप्लेन कर देना होगा, कोई भी कर देगा, बहुत आसान, इंप्रेसिव होता ही है, आपको लगता है कि बड़ा अच्छा हो रहा है। यहाँ से प्राइस में आप ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दो और इस जगह पर जैसे ही प्राइस आए बाई कर लो, फिर से प्राइस है बाई कर लो, ये तो हो गया ना। तो इसीलिए ज़्यादातर देखिए जितने वीडियोस हम अपलोड करते हैं ना, सब में लाइव चल रहा होता है। लाइव अगर चले मार्केट तो समझाने में भी कॉन्फिडेंस आता है, लेकिन फिर भी अगर ट्रेंड लाइन में आपको देखना तो फिर इस तरह के सिस्टम्स आपको फॉलो करने होंगे।
ट्रेंड लाइन के ऊपर हम कोशिश करेंगे, लास्ट टाइम भी हमने बोला था कि ट्रेंड लाइन के ऊपर एक हम वीडियो आप लोगों के साथ डिस्कस करेंगे, बना करके अपलोड करेंगे। ट्रेंड लाइन कुछ कुछ पॉइंट्स हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, वो हम डिस्कस करेंगे आप लोगों के साथ। तो समय मिलता है तो ट्रेंड लाइन के ऊपर एक अच्छा सा वीडियो बना करके आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। तो जब भी प्राइस आपका अप साइड की तरफ जाए तो यहाँ पर क्लियर चीज़ है कि जब जब प्राइस हमारा इस जगह पर आएगा आप सिर्फ बाइंग के कंफर्मेशन लो, सिर्फ बाइंग। अगर प्राइस आपका नीचे गिर रहा है तो फिर गिर जाने दो, अगर गिर रहा है तो गिर जाने दीजिए, और अगर डाउन ट्रेंड में तो फिर प्राइस डाउन ट्रेंड में। फिर हम लोग क्या करते हैं ना, फिर शॉर्ट्स, फिर हम लोग सिर्फ शॉर्ट सेलिंग करते हैं। तो ये छोटी छोटी चीज़ें आने वाले टाइम में हम आपको एक ट्रेंड लाइन का वीडियो बना करके देंगे, उसको देखिएगा, बहुत सारी चीज़ें उसमें हम क्लियर कर देंगे। ओके, सो अभी तो फिलहाल इन्फी अपना को देखिएगा और आवली टाइम फ्रेम पर जो चीज़ हमने आज के दिन आपको बताई ना उसको अप्लाई कर दो आप। प्रॉफिट्स कितने भी कम ही होते चले जा रहे हैं, जाने दीजिए, हम लेकर के चलेंगे। अब एल टी है, एल टी, एल टी के अंदर भी हम अगर आवरली टाइम फ्रेम पर चलें तो हमें एक सिंपल चाहिए, सिंपल सी चीज़, एक अच्छा सा सपोर्ट एरिया चाहिए। इन्फी के एल टी के अंदर देखिए जैसे नहीं मिल रहा, मारुति है, मारुति को हमने कल के दिन ट्रेड किया था, है ना। अब मारुति में आप देखोगे तो कुछ इस जगह पर ये सपोर्टिव है। अब प्राइस ने क्या किया है, इस वाले लेवल को ब्रेक, यहाँ से अप अप, और यहाँ से देखिए प्राइस आपका नीचे गिर गया, नीचे गिर गया, ये है ना सपोर्ट एरिया, नीचे गिर गया, नीचे गिर गया। अभी जो बात हम आपको बोल रहे हैं ना कि प्राइस के support points, support points, support points, एक जोन मार्क कर दिया। अब यहाँ से देखिए प्राइस जब आपका नीचे की दिशा में गिर रहा है तो नीचे की दिशा में ही गिर रहा है। अब इसको और हम पीछे की तरफ अगर लेकर के जाते हैं, बैक डाटा अगर हम मार्क करते हैं तो देखिए एग्जैक्ट रेजिस्टेंस एरिया, और क्या है, सिंपल सी चीज़ है ना, सिर्फ हमने आवरली टाइम फ्रेम पर अपना एक लेवल मार्क कर लिया। देखिए ये रेजिस्टेंस पॉइंट्स बन गए। तो ठीक है, जब भी हम ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहे हैं तो यही तो मान करके चलते हैं कि जिस लेवल से हम ट्रेड एग्जीक्यूट करना चाहें तो उस लेवल से या तो प्राइस हमारा नीचे की दिशा में या तो फिर अप साइड में मूवमेंट कर सकता है। तो उसी लेवल को, उसी लाइन को जहाँ से आप ट्रेड एग्जीक्यूट करना चाह रहे हो, जिस लाइन से आप ट्रेड एग्जीक्यूट करना चाह रहे हो, पास्ट में उस लाइन पर मार्केट ने कितना रिस्पेक्ट किया है, ये तो देखने वाली बात होती है ना। अब सेम लेवल से जिससे हमने कि कल मारुति को ट्रेड किया था, तो देखिए सेम लेवल से प्राइस ने आपको किस तरह के मूवमेंट्स दिखाए। अब ऐसा नहीं कि इन बिटवीन हम यहाँ से भी ट्रेड करते रहे, इस जगह से भी ट्रेड करें, नहीं, हमारा एक पर्टिकुलर अपना पॉइंट है, हम उस पॉइंट तक एनालिसिस करने के साथ पहुँचते हैं और जब प्राइस हमको उस मोड में, उस दिशा में दिखता है, तभी हम ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं अपना। कल इसने गैप अप ओपनिंग दिखाई थी और गैप अप ओपनिंग देने के बाद में जैसे ही मार्केट अपने वापस पुरानी रेंज में आया, हमने वहाँ से उसके अंदर ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया। कल का वीडियो आप देखोगे ना तो वहाँ पे समझ में आएगा मारुति का बहुत अच्छा कल ट्रेड एग्जीक्यूशन हुआ था। तो अभी तो प्राइस नीचे की दिशा में जा रहा है। अब देखिए अब ये बढ़ गया ना वॉल्यूम। अब अगर हम सही हैं, अगर हम सही हैं तो मे भी हो सकता है, लेकिन अभी कह नहीं सकते कुछ, लेकिन प्रोबेबिलिटी है कि प्राइस अपनी इस वाली कैंडल का लो नहीं तोड़ेगा। अब एक काम करते हैं, यहाँ से बाहर निकालते हैं हम लोग चुपचाप। वॉल्यूम हमें नहीं लग रहा था कि इससे ज़्यादा वॉल्यूम आएगी, बट यहाँ पर देखिए वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए। <laughs> अब यहाँ से हम लोग बाहर निकलेंगे चुपचाप, कुछ ज़्यादा नहीं करना है।
कुछ नहीं करते करते भी हमें लगा था कि फाइव थाउजेंड तक का प्रॉफिट बुक करेंगे, नहीं उससे भी ज़्यादा कम हो गया है। तो ऑर्डर बुक में चलेंगे, सबसे पहले अपना stop loss order cancel, okay, and position book. एक बार चार्ट यहाँ पर भी देख लेते हैं इनका। स्टॉप लॉस ऑर्डर तो कैंसिल ही कर दिया, तो दो ही ऑर्डर वहाँ पर हमें दिखेंगे। दो भी क्यों, एक ही दिखेगा शायद। हाँ एक ही ऑर्डर है। <clears throat> काफ़ी नीचे आ गया price. Close position, order successfully placed, position book. लीजिए थ्री थाउजेंड का प्रॉफिट बुक हुआ है। Eight, eight thousand, nine thousand plus में थे। <laughs> जितना किस्मत में है उतना ही मिलेगा, हम लोग चाहें जो कर लें। एक रुपये से भी कम में यहाँ पर हम लोगों का प्रॉफिट बचा था कि एक रुपये भी शायद नहीं था, अस्सी पैसे थे ना, अस्सी पैसे से भी कम का प्राइस हमारा बचा हुआ था। अगर उतना भी ऊपर चला जाता तो मे भी हो सकता है हम यहाँ पर अपना प्रॉफिट बुक कर लेते, लेकिन कोई बात नहीं, अब जितना है उतना ही लेकर के। अब देखिए प्राइस यहाँ से रिवर्सल मार रहा है ऊपर की तरफ, जाएगा नहीं, अभी मुश्किल है क्योंकि इस वॉल्यूम ने जो इंडिकेट किया है नेक्स्ट कैंडल हमारी रेड ही फॉर्म होगी। जहाँ तक ये, ये वाली कैंडल जो फॉर्म हो रही है रेड कैंडल ही फॉर्म होगी। सो आई होप कि आज के वीडियो आपको समझ में आया होगा, कुछ ना कुछ आपने इसे सीखा होगा। कुल मिलाकर के ये मान के चलिए, एक कोई भी सिस्टम अपना फिक्स कीजिए और उसके साथ ही साथ काम कीजिए। जब तक एक सिस्टम आपके पास ना हो जाए या कॉन्फिडेंस आपके सिस्टम पर आपको ना हो जाए ना, तब तक ट्रेडिंग मत करो, रोक दो, स्टॉप कर दो उसको। जब लगे कि हाँ आपको खुद के ऊपर कॉन्फिडेंस आएगा, आपको लगेगा कि हाँ अब हम कर लेंगे, तब स्टार्ट करो, उसके बाद से शुरू करो। फिर धीरे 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 करके प्रॉफिट्स आपके इंक्रीज होते चले जाएंगे। अब हम लॉस तो कर ही रहे हैं, कल भी ट्रेड कर रहे हैं, परसों भी ट्रेड कर रहे हैं, प्रॉफिट करना नहीं आ रहा है, बट हमने जो लॉस किया वो लॉस में रिकवर करना है। अब रिकवर करने में लगे हुए हैं, रिकवर करने में लगे हुए हैं, करो आप रिकवर। आपके रिकवर करने से प्रॉफिट थोड़ी ना हो जाएगा, ना तो आपका लॉस रिकवर होगा, वो होगा लॉस ही। तो इसीलिए थोड़ा सा दिमाग शांत करके जब आपको लगे ठीक लगे तब अपना करें। Thanks, good bye. And ये वाली कैंडल हम कह रहे थे कि रेड बनेगी, चलिए इस कैंडल तक <laughs> वेट कर लेते हैं, जैसे ये कैंडल क्लोज होगी अपना वीडियो हम यहाँ पर क्लोज कर देंगे। हम्म, चलिए ठीक है, thanks, good bye and we will meet again.